फ्रेंड्स, होली तो आने ही वाली है और होली पे बनती है कुछ स्पेशल मिठाई जैसे कि malpua. malpua खास करके होली पे बनता है, खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और बहुत तरह का बनता है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी, टेस्टी और रसीले malpua. तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ फ्रेंड्स वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मैं रचना और मेरे चैनल rachnainthekitchen में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, malpua बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है आधा कप से थोड़ा सा ऊपर आटा। तो फ्रेंड्स, हम इसे बोलेंगे पौना कप आटा और ये वही आटा है जिसे हम रोजाना रोटियों में यूज करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर पौना कप आटा लिया है और मैंने यहाँ पर लिया है 1/4 कप सूजी। तो फ्रेंड्स, ये बारीक वाली सूजी है। अगर आपके पास में बारीक सूजी नहीं है तो आप मोटी सूजी को मिक्सी में बारीक कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर सूजी और आटे दोनों को मिलाकर 1 कप हमारा आटा तैयार होता है। तो चलिए हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैं ले लेती हूँ एक बाउल और बाउल के अंदर मैं डाल देती हूँ आटे को। तो फ्रेंड्स, मैंने आटे को अच्छे से छान लिया है और सूजी को भी अच्छे से साफ कर लिया है और ये दोनों मैं मिक्स कर देती हूँ। और फ्रेंड्स, इसी के साथ में मैं ले रही हूँ मलाई। तो फ्रेंड्स, ये हमारी रोज के जो दूध से निकलने वाली मलाई है, मैंने वही ली है। तो मैं यहाँ पर 2 से 3 चम्मच मलाई इसके अंदर डाल दूंगी। अगर आपके पास में मलाई नहीं है तो इसकी जगह पर आप मावा डाल सकते हैं या फिर अमूल फ्रेश क्रीम भी 2 चम्मच डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो यहाँ पर हमने क्रीम को डाल दिया है, यानी कि हमारी मलाई डाल दी है। और इसी के साथ में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा चम्मच सौंफ का पाउडर। तो फ्रेंड्स, ये डालना बहुत ही जरूरी है और इससे बहुत ही अच्छा मालपुए में टेस्ट आता है। फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर फ्लेवर के लिए है इलायची पाउडर, तो मैं ये भी इसी के साथ में डाल देती हूँ। और अब मैं ले लेती हूँ यहाँ पर दूध। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर दूध लिया है आधा लीटर। जितना दूध हमें चाहिएगा हम उतना दूध बैटर बनाने में यूज करेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ा थोड़ा दूध ले लेंगे, हम थोड़ा थोड़ा ही लेंगे, एक साथ में ज़्यादा दूध नहीं लेंगे, नहीं तो हमारा बैटर है जो ठीक से नहीं बन पाएगा, दूध ज़्यादा हो जाएगा तो मालपुए अच्छे से नहीं बन पाएंगे। इसीलिए हम थोड़ा थोड़ा लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करके एक बैटर बनाकर तैयार कर लेते हैं। फ्रेंड्स, मालपुए कई तरह के बनते हैं, लेकिन मैं आपको जो बता रही हूँ ये बहुत ही इजी तरीके से बनते हैं और फटाफट बन भी जाते हैं और टेस्ट भी बहुत लगते हैं।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा बैटर बनकर तैयार हो गया है। तो आप सोच रहे होंगे कि हमें पता कैसे चलेगा कि हमारा बैटर बन गया है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कि जैसे मैं इसे चम्मच के अंदर से गिरा रही हूँ तो ये एक धार की तरह लग रहा है, यानी कि हमारा बैटर हमें इसी तरीके का चाहिए। जब हम मालपुए बनाते हैं तो एकदम धार की तरह इसे गिरना चाहिए। तो बैटर हमारा परफेक्ट बना है। और फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर लिया था आधा लीटर दूध, तो आप देख ही सकते हैं कि आधा लीटर दूध में से आधा कप दूध बच गया है। तो यहाँ पर हमारा बैटर भी रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम बना लेते हैं इसके लिए चाशनी। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ली है 1 कप शक्कर, जिसे मैं कढ़ाई के अंदर डाल देती हूँ। और फ्रेंड्स, इसी कप से मैं डालूंगी 1 कप पानी। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है 1 कप पानी, तो मैं ये डाल देती हूँ शक्कर के अंदर। और यहाँ पर गैस को हम कर देंगे मीडियम फ्लेम पे। और फ्रेंड्स, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ 4 से 5 मैंने यहाँ पर लिए हैं केसर के धागे, तो मैं यहाँ डाल देती हूँ कढ़ाई के अंदर। और चाशनी को हम बनने देते हैं, बीच बीच में इस तरीके से हम चलाते रहेंगे। और फ्रेंड्स, हमें चाशनी को बहुत ही गाढ़ा नहीं बनाना है, बस हमारी चीनी घुल जाए और थोड़ी सी चिकनाहट आ जाए हमारी चाशनी में, बस हमें इतना ही पकाना है। तो यहाँ पर केसर ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो ना डालें। तो हम चाशनी को बनने देते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा जो चाशनी है वो बनने लगी है और आप देख ही सकते हैं कि यहाँ पर अच्छे से इसमें उबाल आ गया है। और जो हमने केसर डाला है इसमें उसका भी हल्का सा कलर आ चुका है। तो बस केसर हम इसीलिए डालते हैं कि थोड़ा सा कलर आ जाए तो malpua बहुत ही अच्छा दिखता है। तो यहाँ पर हम चाशनी को थोड़ी देर और बनने देते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, हम चाशनी को एक बार और चेक कर लेते हैं कि हमारी चाशनी बनी है कि नहीं। तो हम गैस को यहाँ पर कर देंगे एकदम लो फ्लेम पे और हम देख लेंगे कि हमारी चाशनी तैयार हुई है कि नहीं। तो यहाँ पर हम हल्का सा इस तरीके से हाथों में लेंगे और फ्रेंड्स आप देख ही सकते हैं कि यहाँ पर हल्का सा तार बन रहा है, यानी कि थोड़ी सी चिपचिपी हो गई है। तो बस हम यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे और चाशनी को हल्का सा ठंडा होने देंगे। तो चलिए हम तब तक देख लेते हैं कि हमारा बैटर तैयार है कि नहीं। तो 20 मिनट हो चुकी है, हम बैटर को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा मिक्स करके देखेंगे और ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम बढ़िया सा बैटर बनकर तैयार है। तो फ्रेंड्स, हम इस समय पर इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, यानी कि हम कुछ भी मीठा बनाते हैं और उसमें हल्का सा नमक डालते हैं तो उसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर मैंने नमक डाल दिया है और इसको मैं कर देती हूँ अच्छे से मिक्स।
और ये लीजिए, हमारा बैटर बनकर तैयार है। तो चलिए हम बनाते हैं मालपुए। तो फ्रेंड्स, malpua बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पैन में तेल को गर्म होने के लिए रख दिया था। और आप याद रखें कि आप malpua बनाएं तब कुछ चौड़ा वाला ही बर्तन लें जिसमें malpua अच्छे से फ्राई हो सके। तो यहाँ पर हमारा तेल गर्म हो चुका है, तो गैस को हम मीडियम फ्लेम पे कर देंगे और हम ले लेते हैं बैटर और इसमें से हम इस तरीके से एक बड़ा चम्मच भर के लेंगे और इस तरीके से हम एक ही जगह पर डालते जाएंगे। और अब हम इसे हाथ नहीं लगाएंगे, मालपुए को अच्छे से बनने देते हैं। ये ऊपर आएगा इसके मन से, तभी हम इसको पलटेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे मालपुए का कलर भी चेंज हो गया है और नीचे से अच्छे से फ्राई भी हो गया है। तो बस इसी स्टेज पे हम इसे पलट देंगे। और ये देखिए, वाह, बहुत ही अच्छा malpua बना है। तो हम इसे इधर भी अच्छे से फ्राई होने देते हैं। तो गरम गरम मालपुए जाएंगे चाशनी के अंदर और चाशनी भी हमारी यहाँ पर हल्की सी गर्म ही होनी चाहिए, तभी अच्छे से मालपुए के अंदर जाएगी। तो यहाँ पर हम इसे 2 मिनट के लिए चाशनी के अंदर रहने देते हैं। तो 2 मिनट हो चुकी है। तो चलिए हम मालपुए को निकाल लेते हैं। और वाह, बहुत ही रसीला एकदम चाशनी से भरा malpua है बनकर तैयार। तो इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट के अंदर। तो फ्रेंड्स देखिए कितना बढ़िया हमारा malpua बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए इस तरीके से हम दूसरे मालपुए भी बना लेते हैं। तो यहाँ पर हम दूसरा malpua भी बना लेते हैं और बस इसे हम फ्राई होने देते हैं। इसके बाद में पलट देते हैं और इसी तरीके से सारे मालपुए बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए कितने बढ़िया हमारे मालपुए बनकर तैयार हुए हैं, एकदम रसीले और बहुत ही टेस्टी। तो यहाँ पर हम लेते हैं एक प्लेट और इसमें हम करते हैं इनको सर्व। तो फ्रेंड्स मैं आपको पास से दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा malpua बनकर तैयार हुआ है, बहुत ही टेस्टी है। तो हम इन्हें प्लेट में सर्व कर लेते हैं।
तो ये लीजिए फ्रेंड्स, गर्मा गर्म बहुत ही टेस्टी रसीले मालपुआ है बनकर तैयार। तो फ्रेंड्स, देर किस बात की, होली आ रही है तो आप भी इसे अपने घर में जरूर बनाइए। बच्चों बड़ों सभी को बहुत ही पसंद आएंगे क्योंकि बहुत ही टेस्टी है और बनाना बहुत ही इजी है। तो फ्रेंड्स, आप भी बनाइए और हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए कि आपके मालपुए कैसे बने। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।